इसकी बहन के मजे ही मजे, इसकी बहन के मजे ही मजे। भाई अफगानियों ने क्या मॉर्निंग बना दी और ऑस्ट्रेलिया वालों की रात उजाड़ दी।
हम्म।
मैच वहां पे रात को हुआ था और यहाँ पे हमें सुबह देखने को मिला, तो उनकी तो रात गई, हमारी सुबह इतनी मस्त बनाई है ना भाई कि एक सारे इंडियंस खुश होंगे और सबसे ज्यादा तो भाई अफगानी खुश होंगे क्योंकि उन्होंने अपना ओडीआई वर्ल्ड कप का बदला ले लिया।
हम्म हम्म।
आज भी मैक्सवेल उनकी राह में कांटा बन ही रहा था, लेकिन फिर Gulbadin आया, वो ओडीआई वर्ल्ड कप नहीं खेला था तो उसको पता था कि भाई कैसे आउट करना है, और उसके चार ओवर भाई इतने तगड़े गए, चार विकेट लेके गया बंदा, तो पूरी टीम को उसी ने तोड़ा नीचे से, और जो तोड़ा ना भाई ऑस्ट्रेलिया वापसी नहीं आ पाई उस उस उसके बाद।
हाँ। हम्म। भाई मतलब आज मैं भी बहुत खुश हूँ, मैं थोड़ा Emotional भी हूँ और एक्चुअली मैं एक अफगानी बंदी से बात करता हूँ तो <laughs> उसने भी है ना जो स्टेटस लगाया फक you Maxwell, तो मैंने भी वो सेम लगा दिया स्टेटस, क्योंकि भाई राशिद खान ने भी बोला मेरे को ना छः छः सात सात महीने उस वर्ल्ड कप में जो लंगड़े ने जिताया था, उसके बाद जब भी सोने जाता था ना एक बार उस मैच का ख्याल जरूर आता था, फिर उसको पॉन देखनी पड़ती थी जो भी है ताकि नींद आ पाए।
हाँ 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 ख्याल आता था,
तो अब वो उसको करना नहीं पड़ेगा, अब उसको इस मैच की हाईलाइट देखनी पड़ेगी।
हाईलाइट देखनी पड़ेगी।
भाई कमाल गजब, इससे ऊपर कुछ नहीं हो सकता। तुम एक हारा हुआ मैच, जीता हुआ मैच हार के आए हो और उस वजह से तुम उस वर्ल्ड कप से बाहर हुए थे।
हाँ हाँ उस वर्ल्ड कप से बाहर हुए भाई।
यहां तुमने इन फॉर्म ऑस्ट्रेलिया को,
ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया भी तो तभी अंदर आई थी, नहीं तो ऑस्ट्रेलिया बाहर हो जाती।
हाँ
तो भाई वो मैच ही ऐसा हुआ था और यहाँ पे इन्होंने भाई पूरा बदला लिया है। अब यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ऑलमोस्ट बाहर हो गई और अफगानिस्तान आ जाएगी अगर वो बांग्लादेश से अच्छे मार्जिन से जीत गई।
नहीं नहीं ये सब तो बात की बात है भाई, अभी इंडिया के मैच पे बहुत निर्भर करता है, इंडिया को हराना पड़ेगा।
हाँ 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 इंडिया के मैच, इंडिया को हराना पड़ेगा तभी अफगानियों के लिए बनेगा।
हाँ
तो वही चीज है ना कि देखो अफगानिस्तान ने अपने लिए अपना काम कर दिया जो वो कर सकते थे, ऑस्ट्रेलिया को तगड़ी 21 रन से हरा दिया। ऐसा ऐसा नहीं कि बहुत अच्छी।
बस ये है ऑस्ट्रेलिया के जबड़े ढीले हो गए अब।
हाँ हाँ
जो लोग कह रहे थे ना ये तो वन साइडेड जा रहे हैं, ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, अब पता नहीं काला टीका है या क्या है।
हाँ हाँ और भाई ठीक है पैट कमिंस ने हैट्रिक ली है, दूसरी हैट्रिक ली है, लेकिन भाई एक भी हैट्रिक इसकी दिखा दो कि इसने बोल्ड मारा है या इसने एलबीडब्ल्यू करा है।
नहीं बहन
इसकी सारी दोनों हैट्रिक में ना एक तो दो दो ओवर में कंप्लीट हुई है, उसके चलते अब लास्ट ओवर में तो बंदा मान नहीं जाएगा ना।
तो यार वैसे भी कोई शोर शराबा है नहीं ना उसकी हैट्रिक का, वो तो उसे भी पता है क्योंकि कौन सा उसने ऊपर से जीरो पे तीन करके हैट्रिक ली है।
हाँ वो तो जब मैक्सवेल ने क्या, अरे मैक्सवेल ने जब कैच पकड़ी थी तो मैक्सवेल को तो पता ही नहीं था इसकी हैट्रिक बॉल है, वो तो खुश ही नहीं था, वो तो बाद में पता चला कमिंस करता हुआ ओ ओ हैट्रिक हो गई, ओ हैट्रिक हो गई।
हाँ हाँ वही तो बात है। हाँ ठीक है, बस मतलब ऑन पेपर है, बट वैसे है तो बड़ी बात देखो, क्योंकि दो मैच में लगातार हैट्रिक लिया और वो भी वर्ल्ड कप में, तो ये चीज फिर से नहीं होगी।
हाँ ऑन पेपर हैट्रिक है। हम्म हाँ हाँ वर्ल्ड कप में।
बस उसका तरीका इतना कुछ शानदार नहीं था और कोई टीम भी शानदार नहीं थी।
हम्म हाँ और भाई रन इन्होंने अच्छे खासे बना दिए थे, 149 रन इस पिच पे भाई 130 135 प्लस मैंने बोला था लास्ट वीडियो में ही बोला था, अगर 130 35 का स्कोर बना दिया ना जिस भी टीम ने पहले बैटिंग करते हुए, भाई वो चेज नहीं कर पाएंगे और वो आउट होंगे, और वो ही हुआ।
हाँ। हाँ। हाँ आसान नहीं है। हाँ और भाई मेरे को भी जिंदगी में ऐसा ही गुरु चाहिए जैसे जोनाथन ट्रॉट है, अजय जडेजा है और ड्वेन ब्रावो हैं।
हाँ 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 हाँ
मतलब Emotional हुए ये लोग भी सारे मैच के बाद, क्योंकि यार नहीं होता यार रोज रोज।
हम्म।
तुम सुबह उठो और रात को खेलो ऑस्ट्रेलिया से और तुम उन्हें हरा हरा दो, उनकी बजा दो और तुम वर्ल्ड कप में आप ज़िंदा भी हो।
हाँ। हम्म हम्म, बजा दो।
और सच्ची में अगर तुम्हारे बड़े भाई जो है इंडिया, मैं कह रहा हूँ तुमने उनके लिए क्या प्लेटफॉर्म दे दिया?
हम्म हम्म। हम्म।
क्यों?
हाँ हाँ।
अब तक मैं मान नहीं रहा था इंडिया ऑस्ट्रेलिया वाला मैच है जो वो कुछ वो हाइप वाला है, ठीक है एक मैच ही तो है, पर अब वो इंडिया के पास पूरा पूरा मौका है, वो तुम्हारे लिए छोड़ो, वो अपना रिवेंज ले सकते हैं अगर ऑस्ट्रेलिया का मारे ले लिया।
हाँ हाँ। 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 वो तुमने तो अपना इतना तगड़ा बदला ले लिया, अब इंडिया के पास मौका है, वो अपना बदला लेंगे।
उस हाँ।
उनको वर्ल्ड कप हरा के गए थे बहनचोद, तो अब उनको बदला है, उनको बदला ही लेना, इनको वर्ल्ड कप से ही बाहर करना है।
हाँ।
उन्होंने तो फिर भी चलो वर्ल्ड कप हराया, फाइनल तक गए थे, रनर अप रहे हम, लेकिन इनको तो बहनचोद सेमीफाइनल से पहले ही नॉकआउट मार देंगे।
तो रस्सी लेके आ ही रहे हैं इन्होंने, अफगानियों ने पेड़ पे बाँध दिया कंगारू, अब वो रोहित शर्मा मंगा रहा है विराट कोहली पंत वगैरह से कि कॉन्डम लेके आओ सारे।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। और भाई इंडिया भी तो लास्ट मैच में फॉर्म में आ गई, सारे बैट्समैन चल रहे हैं। सूर्य कुमार यादव उससे पहले चला था, तो सूर्य कुमार यादव की तो बड़ी पारी आएगी आएगी, और सारे बैट्समैन भी चल गए।
हाँ।
तो भाई और इनके जो बॉलर है ऑस्ट्रेलिया के, एक भी ऐसा बॉलर नहीं है जो बिल्कुल अच्छे से बॉलिंग कर।
मिचेल मार्श भाई मतलब तू मेरे को तो ऐसा है, डरी हुई बहू लग रहा है यार मेरे को तो तू मैं मज़ाक नहीं कर रहा बिल्कुल भी।
हाँ। क्योंकि उसके बल्ले से रन ही नहीं निकल रहे।
बल्ले से रन नहीं आ रहे, छोड़ो चल ठीक है नहीं आ रहे क्या हो गया, फॉर्म नाम की चीज़ होती है।
हाँ। हाँ हाँ। और बंदे ने
अबे तू खड़ा रहता, तू ऐसा लगता नील बटा सन्नाटा लगता है तू खड़ा हुआ। मेरे को तेरे से ज़्यादा तो मेरे को लगता है मैथ्यू वेड कप्तानी कर रहा है, उसके एक्शन होते हैं, वो बोल रहा है ऐसे कर लो वैसे कर लो।
हाँ। हाँ हाँ।
अबे यार मतलब तू लीड ही नहीं कर रहा भाई, अगर तू यहाँ से टाइटल जीत गया।
और भाई ये बंदा क्या था, इसने पहले मैच में बोला था कि इस इस वर्ल्ड कप के बाद शायद मैं ऑलराउंडर बन के निकलूं। इस बहनचोद की इतनी गांड फटी हुई है, बॉलिंग करने नहीं आ रहा।
अबे तू उस हरा नहीं, इंजरी है इसकी एक्चुअली, इसकी फिर काफ फट जाएगी, इसकी इंजरी है, ये रियल बात है, वो इसलिए नहीं डाल रहा, वो डाल सकता है, वो बढ़िया करेगा, स्टोइनिस जैसे बॉलर भी तो बढ़िया कर रहे हैं, पर वो मसला नहीं है।
साफ फट जाएगी। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
मसला ये है भाई तू ये बता, तू उस बंदे को ढूंढ जिसने तेरे को कन्विंस कर दिया ये मैच मिचेल स्टार्क को मत खिला।
हाँ।
मैं कह रहा हूँ या तो वो अफगानियों के साथ मिला हुआ था, या तो वो जाता नहीं है कि तुम जीतो
हाँ हाँ। अफगानियों के साथ मिला हुआ था। हाँ। क्योंकि भाई तुमने इस मैच में मतलब एस्टन एगर इतना तगड़ा बॉलर है क्या कि तुमने मिचेल स्टार्क को रिप्लेस कर दिया उससे।
भाई। मतलब तुमने वो बात कर दी कि शादी हो रही है पर हम दुल्हन नहीं लेके जाएँगे भाई, <laughs> लिटरली यही बात है।
हाँ। दुल्हन लेके जाएँगे सही। यार मतलब मैं जब टॉस पे ये बात सुनी ना मिचेल मार्श के मुँह से कि भाई अ, मिचेल स्टार्क को हम रिमूव कर रहे हैं एस्टन एगर को कंडीशन के चलते।
हाँ।
भैंचो ऐसी क्या कंडीशन थी कि तुमने एगर को मिचेल स्टार्क के ऊपर लिया। ठीक है, उसने एक लास्ट मैच में जो वेस्ट इंडीज से जिसके खिलाफ भी था, शायद किसके खिलाफ था जो इनका पहला मैच था।
नहीं कंडीशन देखो थी, स्पिन वाली थी, पर मतलब मिचेल स्टार्क को हटाना था यार तेरे को
हाँ, कंडीशन स्पिन वाली थी और एस्टन नहीं देखो एस्टन एगर एक मैच में खेला था, उसने विकेट भी ली थी उस मैच में और अच्छी खासी बॉलिंग करी थी। लेकिन तुम यार मिचेल स्टार्क को हटा के अगर एस्टन एगर ला रहे हो ना, तो तुमने एक, एक बहुत बड़ी ऐसी चीज हटा दी कि अफगानियों को एक पहले ही वो मिल गया।
भाई, क्योंकि तुमने सोच तुम्हारी गलत नहीं थी, तुम्हें पता था स्पिन कंडीशन है, मदद आएगी, पर अगर तुमने अगर अपना जरा सा भी दिमाग लगाया होता ना, अफगानियों की बैटिंग कहाँ है, टॉप ऑर्डर में है भाई।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म, हाँ।
भाई मिचेल स्टार्क की एक दो बॉल पड़ के इन स्विंगर होती ना, पैड पे लगती या बोल्ड मारता या कैच लेता, अब मैच खत्म था भाई।
आ मैच खत्म था।
gurbaz या Ibrahim अगर उनकी पारी उनकी पार्टनरशिप नहीं बनती ना, तुम नहीं जीत पाती अफगानिस्तान।
हाँ हाँ। वो चाहे भाई सौ बॉल में सौ रन मार के जाते हैं, इतना तगड़ा तो खेलते नहीं है, छह सात का रन रेट चल रहा होता है, लेकिन उनकी सौ की साझेदारी हो जाती है ना तो आगे वाले बल्लों के हाथ खुल जाते हैं।
हाँ।
एक तो पहले ही बॉल पे आते मारने लग जाते हैं।
वो तो जोनाथन ट्रॉट ने बंधनों में जकड़ रखा है उन्हें, वो समझा के भेजता है बेटे जल्दीबाजी कुछ नहीं करनी, हमें वनडे की तरह खेलो, पहले दस ओवर पचास साठ मारो कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद हमारे पास दस विकेटें हाथ में होंगी, अस्सी नब्बे बनाएंगे, डेढ़ सौ के आसपास बनेंगे, हम बजा देंगे सामने वाली को।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म, हाँ दस ओवर। हाँ। क्योंकि भाई इनकी बॉलिंग ही इतनी तगड़ी है ना, तो ये डेढ़ सौ ही सोच के चलते हैं। हमने डेढ़ सौ बना दी, हम अब बाप बन चुके हैं, अब तो हम किसी भी टीम को आड़े ले सकते हैं।
हाँ बस अच्छी बात ये ये करते हैं कि ऐसा नहीं है कि दस ओवर होने के बाद ये बेचारे फिर खड़े कर दें कोई कि पचास पे दो हो गए भैंचोद जो फिर तो तुम उससे घटिया कुछ कर नहीं सकते थे अपनी टीम के लिए, पर ये ऐसा करते नहीं है।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। घटिया कुछ कर नहीं सकते। कर हाँ।
gurbaz भाई गंभीर के हाथों से निकला हुआ बच्चा है भाई।
अरे भाई जब तो आग लगा रहा है।
हाँ और जोनाथन ट्रॉट तुम्हें पता नहीं है भाई किस नाम का कुत्ता था वो, शेर था अपने टाइम पे जब वो खेलता था, वो खड़ा हो जाता था ना, सो जाती थी सामने वाली टीम है भाई ये आउट नहीं हो रहा, तीन सौ बॉल खेल गया, डेढ़ सौ पे खेल रहा है, मतलब जो लोग जानते होंगे जोनाथन ट्रॉट को।
हाँ। हाँ।
और रही बात यार अब और,
भाई आज तो जलेबियां बटेगी अफगानियों के घर में।
यार मैंने मंगाई थी, तुम सुबह आए नहीं, तुम जिम फ्री हो रहे हो बहन, मैं मंगाई नहीं थी दूध जलेबी यार।
यार बस अब क्या करूँ, थोड़ा बढ़ रहा है तो अब कम भी तो करना है।
नहीं वो बात भी ठीक है, पर भाई वंस इन लाइफ टाइम वाला मैच था यार ये, क्योंकि माहौल देखो तुम।
हाँ। भाई बिल्कुल यार, तुम कहते हो ना कि यार अफगानी इससे ज्यादा और क्या चाहेंगे कि जाएंगे वर्ल्ड कप में जीतना चाहेंगे, ट्रॉफी जीतना चाहेंगे, सेमीफाइनल जाना चाहेंगे, फाइनल जाना चाहेंगे, लेकिन जो वो बदला था ना भाई, जो उनको सबसे ज्यादा चुभ रहा था वो भी ओडीआई वर्ल्ड कप वाला, क्योंकि वहां पे अगर वो क्वालिफाई कर जाते ना, वहां पे वो और मजबूत लग रहे थे, और यहाँ पे उन्होंने वो बदला तो पूरा कर ही लिया, और वो भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ।
सही में यार। हाँ और सच्ची में आंसू जो है ना सिर्फ तुम्हारे नहीं छलके हैं यहाँ पे, मैं बता रहा हूँ भारतीयों के भी छलके हैं, क्योंकि क्योंकि तुमने भी अपना रिवेंज करा है, पर अब हमें वो मौका मिल गया कि हम ऑस्ट्रेलिया को लात मार के बाहर निकाल दें, तो हमारे अंदर भी टीस है ना यार वो वर्ल्ड कप की, वो तो मैं बीस साल बाद भी नहीं भूलूंगा कि हम अपने घर में ऐसे उनसे हारे, पर अब हमारे पास एक मौका है, छोटा ही सही, इतनी बड़ी बात नहीं है, पर अगर हम उनको अगले मैच में रोन दे तो वो एक बहुत ही मजेदार होगा।
हम्म हम्म। हाँ। पूरे भाई। हाँ। हम्म हम्म, हाँ हाँ हाँ। हाँ। हम्म हम्म, हाँ। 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 वो वो वाला तो बात सही है कि वो वाला बदला तो कभी पूरा हो नहीं पाएगा, क्योंकि हम तुम्हारा तो फिर भी क्या था कि तुमको एक बंदे ने, हाँ तुम तुम्हारे बंदे ने क्या करा था, एक बंदे ने तुम्हें हरा दिया, लेकिन हमें देखो यार दस मैच जीत के आए थे और वो एक मैच इतना चुभ रहा है आज तक चुभेगा, चाहे हम ये वर्ल्ड कप से उन्हें बाहर भी कर दे, लेकिन जब तक वर्ल्ड कप नहीं आएगा ना हमारा, जब तक वो चुभता ही रहेगा।
नहीं नहीं, वर्ल्ड कप का बदला वर्ल्ड कप ही होगा भाई। हाँ हाँ ये तो तो यही था भाई अफगानिया।
हाँ यही था वीडियो में, अफगानियों ने तो आग लगाई दी और टेबल में भी हलबली मच चुकी है।
हम्म
अब देखते हैं आगे के मैचेस में क्या होगा, दो मैचेस रह रहे हैं बस इस ग्रुप के।
इरफान पठान की रील का वेट कर रहा हूँ मैं, अफगानी गाने पे डांस करते हुए।
<laughs> तो बस यही था इस वीडियो में, बाकी मिलेंगे आगे के मैचेस में। Stay tuned.